News Transport Vishesh ने डीटीसी से संबंधित कई मुद्दों को लगातार उठाया है। उन सभी मुद्दों को उठाया गया जो डीटीसी के पक्के व संविदा कर्मचारियों के हित में थे और साथ ही दिल्ली की जनता के भी हित में थे। लेकिन विडंबना ये रही कि तमाम खबरों और मुद्दों को उठाने के बाद भी डीटीसी विभाग या दिल्ली सरकार ने इन मुद्दों पर अपनी गंभीरता नहीं दिखाई। इन मुद्दों पर कौन एक्शन लेगा या ले रहा है, इस पर अभी तक संदेह बना हुआ है। आलम यह है कि लगातार हमारे वीडियो में डीटीसी के कर्मचारी अपने मुद्दों और परेशानियों को लेकर कमेंट करते हैं। उन मुद्दों की फाइल कितनी आगे बढ़ी, नहीं बढ़ी, इस पर भी कोई साफ जवाब नहीं मिल पा रहा है। आज आपको हम बताते हैं कि कौन से वह मुद्दे हैं जिस पर लगातार वीडियो बनाने के बाद भी विभाग या सरकार अभी तक गंभीर नहीं है, जबकि यह मुद्दे दिल्ली की जनता, डीटीसी कर्मचारियों और खुद डीटीसी के अस्तित्व के लिए बहुत आवश्यक है। लेकिन सरकार और डीटीसी विभाग इस तरफ आंखें मूंदे बैठी हुई है और कब तक इन समस्याओं का हल होगा कुछ साफ नहीं हो पा रहा है। पहले मुद्दे की बात करें तो डीटीसी के संविदा कर्मचारियों को पक्का करने या फिर जब तक यह प्रक्रिया चल रही है तब तक उन्हें तीन तरीकों से लाभ देना शामिल है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर समान काम समान वेतन के मुताबिक संविदा कर्मचारियों को राहत दी जा सकती है। वहीं अगर दूसरे तरीके की बात करें तो 30 नवंबर 2012 का वह ऑर्डर जो दिल्ली जल बोर्ड पर लागू भी किया गया, बेसिक डीए व ग्रेड पे, जिससे संविदा कर्मचारियों को राहत दी जा सकती थी। वहीं तीसरे तरीके में केंद्र सरकार का मिनिमम वेज का नियम का पालन कर दिल्ली के सभी कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों को दिल्ली सरकार राहत दे सकती है, लेकिन ये मामला भी अभी तक लटका हुआ है, इस पर कोई फैसला नहीं। वहीं दूसरे मुद्दे की बात करें तो दिल्ली की जनता को नई डीटीसी बसों की सौगात की बात हम लगातार करते आ रहे हैं, लेकिन दिल्ली सरकार ने अपने कार्यकाल में डीटीसी की बसों को बिल्कुल नहीं खरीदा, लेकिन बसों की संख्या को जरूर आधा कर दिया है। हालात ये हो गए हैं कि आज डीटीसी का अस्तित्व ही खतरे में पड़ गया। दिल्ली सरकार हर बार नई बसों को लाने का लॉलीपॉप तो देती है, लेकिन दो चार हफ्तों के बाद सरकारी फाइलों की तरह यह मुद्दा भी गायब हो जाता है और जनता के हाथ लगती है तो सिर्फ इंतजार की कड़ियां। वहीं तीसरे मुद्दे की बात करें तो फोर ग्रेड वर्करों के प्रमोशन के मुद्दे को भी हमने कई बार उठाया। दिल्ली परिवहन मजदूर संघ के अनुसार डीटीसी में फोर ग्रेड जैसे स्वीपर, प्यून आदि पदों पर कार्यरत कर्मचारी कई वर्षों से कार्य कर रहे हैं और उसी पद पर रिटायर भी हो जाते हैं। ऐसे में सरकार और विभाग को उनके विषय में सोचना चाहिए और उनके प्रमोशन पर भी विचार करना चाहिए। वहीं चौथे मुद्दे की अगर बात करें तो हम लगातार क्लस्टर बसों पर लगाम लगाने की बात कर रहे हैं, लेकिन दिल्ली सरकार का अंधा प्रेम उन्हें इन खूनी बसों की हरकतों को देखने ही नहीं दे रहा है। आलम यह है कि यह बसें आए दिन सड़कों पर लोगों को मौत के घाट उतार रही हैं, कभी भी किसी भी बिल्डिंग में घुस जाती हैं और सड़कों पर खाली पीड़ी दौड़ती हैं, नियमों की जमकर धज्जियां उड़ाते हैं और सरकार के रेवेन्यू को भी चूना लगा रही है, लेकिन सरकार आंखें मूंदे सब कुछ देखे जा रही है। वहीं हाल ही में हमने बताया कि लॉकडाउन में कर्मचारियों के वेतन कटौती जो महज तीन महीने के लिए शुरू हुई थी, उसे अभी तक चालू रखा गया है, उसे समाप्त किया जाना चाहिए। इस संबंध में डीपीएमएस ने भी मुख्यमंत्री, परिवहन मंत्री और डीटीसी डिपार्टमेंट को पत्र लिखा। कुल मिलाकर इन मुद्दों का संबंध सीधे-सीधे दिल्ली की जनता, डीटीसी के कर्मचारियों, और डीटीसी के अस्तित्व से जुड़ा है। ऐसे में दिल्ली सरकार की चुप्पी चीख चीख कर कह रही है कि दिल्ली की जनता की जान, डीटीसी के कॉन्ट्रैक्ट व पक्के कर्मचारियों की खुशी और डीटीसी का खोता अस्तित्व दिल्ली सरकार के लिए कोई मायने नहीं रखता है। ऐसे में साफ है कि दिल्ली सरकार अपना रुख साफ करे, कहीं ऐसा ना हो कि सरकार की चुप्पी आने वाले वक्त में उनके लिए एक बहुत बड़ा खतरा बनकर सामने आ जाए। News Transport Vishesh, bureau report, Delhi.